नमस्कार दोस्तों, सरिता की रसोई में आपका स्वागत है। तो देख सकते हैं ये आज हमने बहुत अच्छा और बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनाया है। ये सब्ज़ी बनाना बिल्कुल आसान है। इसको हमने लौकी से बनाया है। तो आप इसको लौकी का कोफ्ते भी कह सकते हैं। तो इसको हम बिना फ्राई किए बनाए हैं आसानी से। और आप लोग भी इस तरह से अपने घर में बनाइए, बिना तेल के है ये मतलब तेल तो ग्रेवी में जाएगा, पकौड़े बिना तेल के हमने फ्राई मतलब पकाया है। तो इसके लिए हमने लौकी लिया है आधा किलो और चार पाँच प्याज लिया है, हरा धनिया, दो टमाटर और सात आठ लहसुन की कलियाँ हैं और एक इंच अदरक का टुकड़ा है। तो चलिए, अब ये लौकी को हमने छील के अच्छे से साफ़ कर लिया है, धो लिया है और इसको हम घिसेंगे। तो इसको हम घिस लेते हैं कद्दूकस करने वाले से। अगर आप लोग के पास चॉपर हो तो उससे भी टुकड़े टुकड़े कर सकते हैं और चाहे तो इसको मिक्सी में दरदरा चला भी सकते हैं। तो आप लोग को जिससे आसानी पड़े उससे कर सकते हैं। लीजिए, हमने सारे घिया को कद्दूकस कर लिया है और इसमें ये जो दाल निकालने वाली कलछुल होती है, निकालने वाली, उसी से आप पाँच से छः चम्मच मतलब कलछी बेसन डाल सकते हैं और या फिर समझिए जितना ज़रूरत लगे उतना डालिएगा। तो लीजिए, हमने छः से सात चम्मच बेसन डाल दिया है और इसके बाद हम इसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे और इसके बाद हम चिल्ली फ्लेक्स डाल रहे हैं। तो तीखा आप अपने हिसाब से रखिएगा और एक चम्मच हम गरम मसाला इसमें डालेंगे और इसके बाद हम इसमें हरा धनिया डालेंगे। तो लीजिए, हमने दो हरी मिर्च भी काट दिया इसमें। ये मिर्ची थोड़ी तीखी कम थी। तो लीजिए, एक हमने प्याज काट दिया बारीक बारीक और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। तो सारी तैयारी करने के बाद आप नमक डालिएगा और इसके बाद इसको मिक्स करिएगा। बस इसको बनाने के बाद फटाफट आप इसको पका लीजिएगा। तो लीजिए, इसमें हमने थोड़ा सा हल्दी डाल दिया है। हल्दी हम भूल गए थे, थोड़ा सा हमने हल्दी डाल दिया। लीजिए, इसको हमने मिक्स कर लिया। हम गैस की तरफ आ गए। तो हम आज फ्राई करके नहीं बनाएंगे कोफ्ते के पकौड़े, तो आज हम बॉईल करेंगे। इसके लिए हमने छन्नी लिया है और ये पतीली में हमने पानी डाल दिया एक से, और ये छन्नी लिया है, छन्नी इसके ऊपर रख देंगे और इसको हम ढक देंगे। तो इसमें अच्छे से भाप आने देंगे। तो लीजिए, इसमें बहुत अच्छे से भाप आ रही है और छन्नी में आप लोग थोड़ा सा घी या ऑयल कुछ लगा दीजिएगा।
तो लीजिए बस पकौड़े अपने साइज़ के हिसाब से आप जैसा साइज़ जैसा शेप रखना चाहते हैं उसके हिसाब से इसमें छन्नी में डालते जाइए। थोड़ा सा स्पेस रखिएगा क्योंकि भाप चारों तरफ लगेगा, अगर चिपका रहेगा तो स्पेस नहीं रहेगा तो कच्चा भी रह सकता है। तो लीजिए इसको हमने ढक दिया और इसको हम पाँच मिनट पकाएंगे। तो उसको हमने साइड में रख दिया, वो पक रहा है। और इधर हम ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। तो एक कढ़ाई में हमने ऑयल डाला है, रिफाइंड ऑयल। उसके बाद हम खड़े मसाले डालेंगे, जिसमें कि दो लौंग है, एक बड़ी इलायची, तेज़पत्ता, जीरा और सात आठ काली मिर्च। उसके बाद उसको चटकने के बाद हम इस पर डाल दिए कटा हुआ प्याज और हरी मिर्च और उसी के साथ हमने लहसुन डाल दिया है। तो लीजिए इनको भी हम भून लेंगे। आप चाहें तो इसको पीस के डाल सकते हैं, लेकिन बारीक बारीक काट के भी डाल देंगे तो ग्रेवी बहुत गाढ़ी अच्छी लगती है। तो आगे आगे देखिए हम कैसे इसको बनाएं। इसमें दो हमने खड़े सा हरी मिर्ची भी डाल दिया है खड़ी। तो लीजिए इधर हम पकौड़े को भी देख लेते हैं। तो ये पकौड़े पक चुके हैं, पाँच मिनट हो गया है और हम इसको निकाल देते हैं। तो गैस का फ्लेम पहले कम कर लेंगे, नहीं तो हाथों पे भाप लगेगा तो हाथ जलने का डर है। तो लीजिए इस तरह से चिमटे से हम इसको निकाल देंगे एक एक पकौड़े। और देख सकते हैं ना, चिपका बिल्कुल नहीं है और ये पक गया है। तो देख सकते हैं फ्राई बिना फ्राई किए कितने अच्छे कोफ्ते और पकौड़े बन के तैयार हो गए हैं। तो जो ऑयल ज़्यादा कम खाना चाहता है ना, मतलब ऑयल नहीं खाना चाहता है, वो इस तरह से कोफ्ते बना के खाए। और घर में पता है तेल मिर्च मसाले थोड़ा कम ही खाना चाहिए, तो इस तरह से आप लोग बना के खिलाइए, सबको पसंद आएगा। तो लीजिए उसको हमने एक साइड में रख दिया, दूसरी बार का भी हमने डाल दिया है उसमें। और इधर हम मसाले को देख लेते हैं, इसमें हमने टमाटर डाल दिया, उसको पका लिया। और इसके बाद इसमें हमने गरम मसाला और लाल मिर्ची पाउडर और हल्दी पाउडर डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें थोड़ा पानी डाल दिए हैं मसाले को भूनने के लिए। तो चाहे तो आप पानी के साथ घोल के ही डाल सकते हैं मसाले को, और चाहे तो सीधे सूखा डाल के थोड़ा पानी डाल के कढ़ाई में ही ग्रेवी बना के डाल सकते हैं। तो लीजिए मसाले को अच्छे से पकाएंगे, दो से तीन मिनट इसको ढक के पका लिया हमने। और मसाले देख सकते हैं कितने अच्छे से पक गया है। तो बस आपको इस टाइम पे जितना ग्रेवी डालना है, मतलब रखना है जितना ग्रेवी, उतना इसमें पानी डाल दीजिए। तो लीजिए हमने पूरा एक लोटा, ये लोटा बोलते हैं इसको, मटका भी बोलते हैं, आप लोग जो बोलते हो, तो समझ लीजिए दो से तीन गिलास के करीब हमने पानी डाला है। तो लीजिए इसको ढक देंगे हम मिक्स करके और इसमें हम उबाल आने देंगे।
तो देखिए, इसमें उबाल आ गया है और ये पकौड़े उठाएँगे जो हमने बॉईल कर रखा है। और इस ग्रेवी में जब अच्छे से उबाल आएगा ना, तभी डालिएगा। तो लीजिए एक एक करके हम सारे पकौड़े को डाल देंगे इसमें ग्रेवी में। और देखिए, इस तरह से बस हम इसको दो मिनट के लिए ढक देंगे। और देखिए, दो मिनट ढकने के बाद ये सब्ज़ी का कलर कितना अच्छा आया है। और ये जो पकौड़े हैं ऊपर आ गए हैं तैर के, ये पक गए हैं। तो पकने के बाद ये लाइट हो जाते हैं मतलब इनका वेट थोड़ा कम हो जाता है तो ये ऊपर को आ जाते हैं। तो इसके बाद हमने इसमें हरा धनिया डाला है और इस हरा धनिया डालने के बाद थोड़ी देर के लिए और पकाएँगे और गैस कर देंगे बंद उसके बाद और हम प्लेटिंग करेंगे। तो लीजिए, देखिए ग्रेवी कितनी गाढ़ी हो गई है। तो लीजिए हम प्लेटिंग कर लेते हैं और इस तरह से आप लोग अपने घर में कोफ्ते बनाइए और खिलाइए अपने परिवार वालों को तो सभी को बहुत पसंद आएगा। इस तरह के कोफ्ते आप एक बार बना के देखिएगा, टेस्ट बहुत लाजवाब होता है और सब्ज़ी भी बहुत अच्छी बनती है। तो इस तरह से आप लोग अपने घर में बनाइए, खाइए और हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये जो लौकी का कोफ्ता बनाने का तरीका आप लोग को कैसा लगा। तो आप लोग अपने घर में इस तरह से ज़रूर बनाइएगा, सभी को बहुत पसंद आएगा। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये कोफ्ता आप लोग को कैसा लगा और आप लोग अपने घर में इसको कब बना रहे हैं। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में। धन्यवाद।